दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी जानकारी दूंगी जिसके बारे में शायद आप लोगों को ना पता हो। तो दोस्तों, क्या आप जानते हैं नदी के अंदर बनने वाला पुल या ब्रिज बनता कैसे है? तो चलिए दोस्तों, आज जानते हैं नदी के अंदर बनने वाला पुल या ब्रिज बनता कैसे। तो दोस्तों, होता कुछ ऐसा है कि सबसे पहले स्टील के छोटे-छोटे पाइपों की सहायता से एक बड़ा कॉपर डैम तैयार किया जाता है। दोस्तों, ये कॉपर डैम काफ़ी बड़ा होता है और काफ़ी भारी होता है तथा मजबूत भी होता है और इस कॉपर डैम को पानी के अंदर मशीनों की सहायता से उतारा जाता है ताकि इसके अंदर का पानी धीरे-धीरे पाइपों की सहायता से बाहर निकाला जाता है और इसमें कंक्रीट तथा सीमेंट डालकर इंजीनियर वगैरह पुल का निर्माण करते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए एंड ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। मिलते हैं ऐसे ही नई वीडियो के साथ।
असंभव असंभव।